मत्रा में एक दरिन्दे ने दलित महिला के साथ रेप करने की कोशिश की जब महिला ने विरोथ किया तो आरोपी ने महिला पर मिट्टी का टेल डाल कर आग लगा दी इसकी वज़े से महिला जुलस गई है और उसे अस्पताल में भर्ती कराय गया है फिलाल पुलिस ने मामला दर्जकर जाः शुरूर कर दी है ये मामला थाना राया छेतर के गाऊं बिसावली का है यहां एक दलित महिला के साथ गाऊं के हर्वीर नाम के एक यूवक्ट ने रेप करने का प्रयास किया महिला के पती ने इसका विरोध किया तो आरोपी ने उसके साथ मार पीट की और महिला पर मिट्टी का तेल छिड़ा कर आग लगा दी जिससे महिला जुलस गई घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और महिला को गंभीर हालत में जिलास पताल में भढ़ती कराया जहां उसका इलाज चल रहा है फिलाल पुलिस के अधिकारी इस मामले पर कुछ भी बोलने को तयार नहीं है और वो जाटों में से एक लड़का था वो इसकी इजट लूटने की कोसिस कर रहा था तो इसके पती ने इसको बचाया के मेरी बीगी के साथ ऐसा क्यों कर रहा है तो उसने इसके पती को मारा इसका पती गाउं में बे उस पढ़ाए और इसको ये उपरा मट्टी का तेल छिला के आग देती है